शनिवार की रात चुपचाप यहाँ फेंक दें, एक लौंग होगा सभी परेशानियों और कष्टों का अंत, पैसा ही पैसा होगा। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों, शनिवार के दिन आप अगर लौंग का गुप्त उपाय करते हैं तो ये आपके लिए बेहद कारगर साबित होगा, क्योंकि शनिवार के दिन किया गया लौंग का उपाय आपको मालामाल बना सकता है और आपके जीवन को सुख समृद्धि से भर देगा। आपके जीवन में आने वाले तमाम दुखों और परेशानियों से निजात मिल जाएगी, खास करके जिनके ऊपर शनि की साढ़ेसाती ढिया या कोई भी नजर दोष, ग्रह दोष हैं, वो शनिवार के दिन पूजा पाठ और दान पुण्य करने के साथ साथ अगर लौंग से किया गया ये उपाय भी कर लें तो आपकी गरीबी मिट सकती है, आपके जीवन को सभी तरह की ग्रह बाधाओं और दोषों से मुक्ति मिल सकती है। हनुमान जी की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए आप कमेंट बॉक्स में जय बजरंगबली, जय शनि देव महाराज जरूर लिखें। आप भी अपनी किस्मत को अगर चमकाना चाहते हैं, अपने किसी भी कार्य में आ रही तमाम रुकावटों को दूर करना चाहते हैं, अपनी मनोकामना पूरी करना चाहते हैं, काफी समय से नौकरी के लिए परेशान है और नौकरी पाना चाहते हैं, तो शनिवार के दिन लौंग का ये उपाय जरूर करके देखें, आपके जीवन में भी पॉजिटिव चेंज आएगा। इस उपाय को कब और कैसे करना है, इस बारे में फुल इंफॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा जरूर देखें। श्री शिवाय नमस्तुभ्यं दोस्तों, हर हर महादेव दोस्तों, शिवपुराण TV पर आप सभी का स्वागत है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव जरूर लिख दीजिएगा। आमतौर पर मां दुर्गा, भोलेनाथ, गणेश जी, हनुमान जी, इन सभी देवी देवताओं की पूजा में लौंग का उपयोग जरूर किया जाता है। लौंग के बिना उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि लौंग में काफी सारे चमत्कारी गुण होते हैं, इसलिए लौंग से किया गया उपाय आपको लाभ जरूर दिलाएगा। गुरु जी कहते हैं कि लौंग का ये उपाय बेहद अचूक उपाय है, लेकिन उपाय करने से पहले आपको इस बात पर विशेष ध्यान रखना होगा कि यदि आप गलत तरीके से उपाय करते हैं तो आपको उसका परिणाम भी गलत मिलेगा, क्योंकि लौंग का उपाय करने से आपको उसका फल तुरंत मिलता है। इसलिए सोच समझकर सही तरीके से जानकारी लेकर सही मुहूर्त में ही ये उपाय करें तो आपको बालाजी महाराज और शनि देव महाराज की विशेष कृपा जरूर प्राप्त होगी। आपको अगर लगता है कि आपके घर में या आपके आसपास नेगेटिव एनर्जी ज्यादा बढ़ गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप इस उपाय को करें। साथ ही अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की विघ्न बाधा है या किसी ने आपके ऊपर कोई नजर दोष किया है तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी या पीतल का एक कटोरी या बर्तन ले लीजिए। ध्यान रहे लोहे का बर्तन नहीं लेना है। अब इसमें आप 11 लौंग, 5 कपूर, 2 हरी इलायची रखकर इसे जला दें। इसका धुआं पूरे घर के कोने कोने में दिखा दें या आप अपने कार्यस्थल व्यापार की जगह जहां से भी नेगेटिव एनर्जी दूर भगाना चाहते हैं उस जगह पर इस उपाय को करके इसका धुआं चारों तरफ दिखा दें। जब ये 11 लौंग, 5 कपूर और 2 हरी इलायची जलकर पूरी तरह से राख बन जाए तो इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए और प्रतिदिन इसमें से थोड़ी थोड़ी राख लेकर एक लोटे जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर इसका छींटा मारें और अपने घर के कोने कोने में भी आप इसका छिड़काव अगर करते हैं तो घर में मौजूद किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। इस उपाय को भी आप मंगलवार या शनिवार के दिन करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। क्या आप एक सफल व्यक्ति हैं और आपकी सफलता देखकर आपके पड़ोसी और रिश्तेदार आपसे जलन रखते हैं, आपके खिलाफ साजिश करते हैं या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इन बातों से परेशान होने की बजाय आप तुरंत लौंग का उपाय करें। आपको इन सभी चीजों से छुटकारा मिल जाएगा, यानी आपको अपने दुश्मनों से, आपका नुकसान करने वाले लोगों से छुटकारा मिल जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप 5 शनिवार किसी भी shani मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक जलाए और उसमें सिर्फ एक लौंग डाल दें। इस उपाय को आप लगातार 5 शनिवार अगर कर लेते हैं तो यकीन मानिए shani देव की कृपा से जो भी व्यक्ति आपके पीछे पड़ा है, यानी आपका नुकसान करना चाहता है, वो व्यक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपसे दूर भाग जाएगा। आप अगर अपने बिजनेस में प्रॉफिट पाना चाहते हैं, अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं और घर में पर्याप्त धन का आगमन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाए, साथ में एक लाल कपड़े में 21 लौंग और 11 कपूर रखकर पोटली बनाकर ले जाएं और दीपक जलाने के बाद इस पोटली को गणेश जी के दाएं चरणों से छुआ कर पोटली वापस घर लेकर आए और अपनी दुकान में इसे पीतल के बर्तन में जला दें और इसका धुआं पूरे दुकान, ऑफिस या जहां भी आप इस उपाय को कर रहे हैं वहां चारों तरफ इसका धुआं दिखा दें। इसकी बची हुई राख को गंगाजल में मिलाकर लगातार 14 दिनों तक छिड़काव करें। यदि आपने ऐसा कर लिया तो गणेश भगवान के आशीर्वाद से आपकी सारी विघ्न बाधा दूर होगी और आपके व्यापार में ढेर सारा मुनाफा होगा और आपको नौकरी में भी उन्नति और प्रमोशन जरूर मिलेगा। आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा। शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही आपके जीवन में चल रही तमाम परेशानियां, घर में मौजूद दुख, दरिद्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए आप एक और कारगर उपाय कर सकते हैं, जिसे करने से shani देव महाराज, बालाजी महाराज के साथ साथ महादेव की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। इस उपाय को 5 शनिवार लगातार करना होगा, लेकिन ध्यान रहे इस बीच आप तामसिक भोजन न करें, यानी शराब, मदिरा, धूम्रपान, मांस, मछली, इन सब चीजों से आपको दूर रहना होगा। सात्विक भोजन करके आप अपने शरीर को स्वस्थ और निरोग बना सकते हैं, इसलिए उपाय करने से पहले आप सात्विक आहार लें। अब शनिवार के दिन।
आप सुबह नहा धोकर दो लौंग लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और इस दो लौंग को भोलेनाथ की मूर्ति के उत्तर दिशा की तरफ खड़े होकर भोलेनाथ को अर्पित कर दें और वहां पर बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 या 1008 बार जाप करें, क्योंकि 1008 या 108 भगवान जी का प्रिय नंबर है। यदि आपने इतनी बार मंत्रों का जाप कर लिया और इस उपाय को कर लिया तो महादेव की कृपा से आपको अपने तमाम रोगों से भी मुक्ति मिलेगी और आपके जीवन में चल रहे तमाम परेशानियों और दिक्कतों से भी मुक्ति मिल जाएगी। आमतौर पर मां दुर्गा, भोलेनाथ, गणेश जी, हनुमान जी, इन सभी देवी देवताओं की पूजा में लौंग का उपयोग जरूर किया जाता है। लौंग के बिना उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि लौंग में काफी सारे चमत्कारी गुण होते हैं, इसलिए लौंग से किया गया उपाय आपको लाभ जरूर दिलाएगा। गुरु जी कहते हैं कि लौंग का ये उपाय बेहद अचूक उपाय है, लेकिन उपाय करने से पहले आपको इस बात पर विशेष ध्यान रखना होगा कि यदि आप गलत तरीके से उपाय करते हैं तो आपको उसका परिणाम भी गलत मिलेगा, क्योंकि लौंग का उपाय करने से आपको उसका फल तुरंत मिलता है। इसलिए सोच समझकर सही तरीके से जानकारी लेकर सही मुहूर्त में ही ये उपाय करें तो आपको बालाजी महाराज और शनि देव महाराज की विशेष कृपा जरूर प्राप्त होगी। आपको अगर लगता है कि आपके घर में या आपके आसपास नेगेटिव एनर्जी ज्यादा बढ़ गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप इस उपाय को करें। साथ ही अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की विघ्न बाधा है या किसी ने आपके ऊपर कोई नजर दोष किया है तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी या पीतल का एक कटोरी या बर्तन ले लीजिए। ध्यान रहे लोहे का बर्तन नहीं लेना है। अब इसमें आप 11 लौंग, 5 कपूर, 2 हरी इलायची रखकर इसे जला दें। इसका धुआं पूरे घर के कोने-कोने में दिखा दें या आप अपने कार्यस्थल, व्यापार की जगह जहां से भी नेगेटिव एनर्जी दूर भगाना चाहते हैं उस जगह पर इस उपाय को करके इसका धुआं चारों तरफ दिखा दें। जब ये 11 लौंग, 5 कपूर और 2 हरी इलायची जलकर पूरी तरह से राख बन जाए तो इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए और प्रतिदिन इसमें से थोड़ी-थोड़ी राख लेकर एक लोटे जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर इसका छींटा मारें और अपने घर के कोने-कोने में भी आप इसका छिड़काव अगर करते हैं तो घर में मौजूद किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। इस उपाय को भी आप मंगलवार या शनिवार के दिन करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। क्या आप एक सफल व्यक्ति हैं और आपकी सफलता देखकर आपके पड़ोसी और रिश्तेदार आपसे जलन रखते हैं, आपके खिलाफ साजिश करते हैं या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इन बातों से परेशान होने की बजाय आप तुरंत लौंग का उपाय करें। आपको इन सभी चीजों से छुटकारा मिल जाएगा, यानी आपको अपने दुश्मनों से, आपका नुकसान करने वाले लोगों से छुटकारा मिल जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप पांच शनिवार किसी भी shani मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक जलाए और उसमें सिर्फ एक लौंग डाल दें। इस उपाय को आप लगातार पांच शनिवार अगर कर लेते हैं तो यकीन मानिए shani देव की कृपा से जो भी व्यक्ति आपके पीछे पड़ा है, यानी आपका नुकसान करना चाहता है, वो व्यक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपसे दूर भाग जाएगा। आप अगर अपने बिजनेस में प्रॉफिट पाना चाहते हैं, अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं और घर में पर्याप्त धन का आगमन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाए, साथ में एक लाल कपड़े में 21 लौंग और 11 कपूर रखकर पोटली बनाकर ले जाएं और दीपक जलाने के बाद इस पोटली को गणेश जी के दाएं चरणों से छुआ कर पोटली वापस घर लेकर आए और अपनी दुकान में इसे पीतल के बर्तन में जला दें और इसका धुआं पूरे दुकान, ऑफिस या जहां भी आप इस उपाय को कर रहे हैं वहां चारों तरफ इसका धुआं दिखा दें। इसकी बची हुई राख को गंगाजल में मिलाकर लगातार चौदह दिनों तक छिड़काव करें। यदि आपने ऐसा कर लिया तो गणेश भगवान के आशीर्वाद से आपकी सारी विघ्न बाधा दूर होगी और आपके व्यापार में ढेर सारा मुनाफा होगा और आपको नौकरी में भी उन्नति और प्रमोशन जरूर मिलेगा। आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा। शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही आपके जीवन में चल रही तमाम परेशानियां, घर में मौजूद दुख, दरिद्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए आप एक और कारगर उपाय कर सकते हैं, जिसे करने से shani देव महाराज, बालाजी महाराज के साथ साथ महादेव की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। इस उपाय को पांच शनिवार लगातार करना होगा, लेकिन ध्यान रहे इस बीच आप तामसिक भोजन न करें, यानी शराब, मदिरा, धूम्रपान, मांस, मछली, इन सब चीजों से आपको दूर रहना होगा। सात्विक भोजन करके आप अपने शरीर को स्वस्थ और निरोग बना सकते हैं। इसलिए उपाय करने से पहले आप सात्विक आहार लें। अब शनिवार के दिन आप सुबह नहा धोकर दो लौंग लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और इस दो लौंग को भोलेनाथ की मूर्ति के उत्तर दिशा की तरफ खड़े होकर भोलेनाथ को अर्पित कर दें और वहां पर बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 या 1008 बार जाप करें, क्योंकि 1008 या 108 भगवान जी का प्रिय नंबर है। यदि आपने इतनी बार मंत्रों का जाप कर लिया और इस उपाय को कर लिया तो महादेव की कृपा से आपको अपने तमाम रोगों से भी मुक्ति मिलेगी और आपके जीवन में चल रहे तमाम परेशानियों और दिक्कतों से भी मुक्ति मिल जाएगी। आमतौर पर मां दुर्गा, भोलेनाथ, गणेश जी, हनुमान जी, इन सभी देवी देवताओं की पूजा में लौंग का उपयोग जरूर किया जाता है।
लौंग के बिना उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि लौंग में काफी सारे चमत्कारी गुण होते हैं, इसलिए लौंग से किया गया उपाय आपको लाभ जरूर दिलाएगा। गुरुजी कहते हैं कि लौंग का ये उपाय बेहद अचूक उपाय है, लेकिन उपाय करने से पहले आपको इस बात पर विशेष ध्यान रखना होगा कि यदि आप गलत तरीके से उपाय करते हैं तो आपको उसका परिणाम भी गलत मिलेगा, क्योंकि लौंग का उपाय करने से आपको उसका फल तुरंत मिलता है। इसलिए सोच समझकर सही तरीके से जानकारी लेकर सही मुहूर्त में ही ये उपाय करें तो आपको बालाजी महाराज और शनि देव महाराज की विशेष कृपा जरूर प्राप्त होगी। आपको अगर लगता है कि आपके घर में या आपके आसपास नेगेटिव एनर्जी ज्यादा बढ़ गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप इस उपाय को करें। साथ ही अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की विघ्न बाधा है या किसी ने आपके ऊपर कोई नजर दोष किया है तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी या पीतल का एक कटोरी या बर्तन ले लीजिए। ध्यान रहे लोहे का बर्तन नहीं लेना है। अब इसमें आप 11 लौंग, 5 कपूर, 2 हरी इलायची रखकर इसे जला दें। इसका धुआं पूरे घर के कोने-कोने में दिखा दें या आप अपने कार्यस्थल, व्यापार की जगह जहां से भी नेगेटिव एनर्जी दूर भगाना चाहते हैं उस जगह पर इस उपाय को करके इसका धुआं चारों तरफ दिखा दें। जब ये 11 लौंग, 5 कपूर और 2 हरी इलायची जलकर पूरी तरह से राख बन जाए तो इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए और प्रतिदिन इसमें से थोड़ी-थोड़ी राख लेकर एक लोटे जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर इसका छींटा मारें और अपने घर के कोने-कोने में भी आप इसका छिड़काव अगर करते हैं तो घर में मौजूद किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। इस उपाय को भी आप मंगलवार या शनिवार के दिन करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। क्या आप एक सफल व्यक्ति हैं और आपकी सफलता देखकर आपके पड़ोसी और रिश्तेदार आपसे जलन रखते हैं, आपके खिलाफ साजिश करते हैं या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इन बातों से परेशान होने की बजाय आप तुरंत लौंग का उपाय करें। आपको इन सभी चीजों से छुटकारा मिल जाएगा, यानी आपको अपने दुश्मनों से, आपका नुकसान करने वाले लोगों से छुटकारा मिल जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप 5 शनिवार किसी भी शनि मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक जलाएं और उसमें सिर्फ एक लौंग डाल दें। इस उपाय को आप लगातार 5 शनिवार अगर कर लेते हैं तो यकीन मानिए शनि देव की कृपा से जो भी व्यक्ति आपके पीछे पड़ा है, यानी आपका नुकसान करना चाहता है, वो व्यक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपसे दूर भाग जाएगा। आप अगर अपने बिजनेस में प्रॉफिट पाना चाहते हैं अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं और घर में पर्याप्त धन का आगमन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाए, साथ में एक लाल कपड़े में 21 लौंग और 11 कपूर रखकर पोटली बनाकर ले जाएं और दीपक जलाने के बाद इस पोटली को गणेश जी के दाएं चरणों से छुआ कर पोटली वापस घर लेकर आए और अपनी दुकान में इसे पीतल के बर्तन में जला दें और इसका धुआं पूरे दुकान, ऑफिस या जहां भी आप इस उपाय को कर रहे हैं वहां चारों तरफ इसका धुआं दिखा दें। इसकी बची हुई राख को गंगाजल में मिलाकर लगातार चौदह दिनों तक छिड़काव करें। यदि आपने ऐसा कर लिया तो गणेश भगवान के आशीर्वाद से आपकी सारी विघ्न बाधा दूर होगी और आपके व्यापार में ढेर सारा मुनाफा होगा और आपको नौकरी में भी उन्नति और प्रमोशन जरूर मिलेगा। आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा। शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही आपके जीवन में चल रही तमाम परेशानियां, घर में मौजूद दुख, दरिद्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए आप एक और कारगर उपाय कर सकते हैं, जिसे करने से shani देव महाराज, बालाजी महाराज के साथ साथ महादेव की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। इस उपाय को पांच शनिवार लगातार करना होगा, लेकिन ध्यान रहे इस बीच आप तामसिक भोजन न करें, यानी शराब, मदिरा, धूम्रपान, मांस, मछली, इन सब चीजों से आपको दूर रहना होगा। सात्विक भोजन करके आप अपने शरीर को स्वस्थ और निरोग बना सकते हैं। इसलिए उपाय करने से पहले आप सात्विक आहार लें। अब शनिवार के दिन आप सुबह नहा धोकर दो लौंग लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और इस दो लौंग को भोलेनाथ की मूर्ति के उत्तर दिशा की तरफ खड़े होकर भोलेनाथ को अर्पित कर दें और वहां पर बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 या 1008 बार जाप करें, क्योंकि 1008 या 108 भगवान जी का प्रिय नंबर है। यदि आपने इतनी बार मंत्रों का जाप कर लिया और इस उपाय को कर लिया तो महादेव की कृपा से आपको अपने तमाम रोगों से भी मुक्ति मिलेगी और आपके जीवन में चल रहे तमाम परेशानियों और दिक्कतों से भी मुक्ति मिल जाएगी। आमतौर पर मां दुर्गा, भोलेनाथ, गणेश जी, हनुमान जी, इन सभी देवी देवताओं की पूजा में लौंग का उपयोग जरूर किया जाता है। लौंग के बिना उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि लौंग में काफी सारे चमत्कारी गुण होते हैं। इसलिए लौंग से किया गया उपाय आपको लाभ जरूर दिलाएगा। गुरु जी कहते हैं कि लौंग का ये उपाय बेहद अचूक उपाय है, लेकिन उपाय करने से पहले आपको इस बात पर विशेष ध्यान रखना होगा कि यदि आप गलत तरीके से उपाय करते हैं तो आपको उसका परिणाम भी गलत मिलेगा, क्योंकि लौंग का उपाय करने से आपको उसका फल तुरंत मिलता है। इसलिए सोच समझकर सही तरीके से जानकारी लेकर सही मुहूर्त में ही ये उपाय करें तो आपको बालाजी महाराज और shani देव महाराज की विशेष कृपा जरूर प्राप्त होगी।
आपको अगर लगता है कि आपके घर में या आपके आसपास नेगेटिव एनर्जी ज्यादा बढ़ गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप इस उपाय को करें। साथ ही अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की विघ्न बाधा है या किसी ने आपके ऊपर कोई नजर दोष किया है तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी या पीतल का एक कटोरी या बर्तन ले लीजिए। ध्यान रहे लोहे का बर्तन नहीं लेना है। अब इसमें आप 11 लौंग, 5 कपूर, 2 हरी इलायची रखकर इसे जला दें। इसका धुआं पूरे घर के कोने-कोने में दिखा दें या आप अपने कार्यस्थल, व्यापार की जगह जहां से भी नेगेटिव एनर्जी दूर भगाना चाहते हैं उस जगह पर इस उपाय को करके इसका धुआं चारों तरफ दिखा दें। जब ये 11 लौंग, 5 कपूर और 2 हरी इलायची जलकर पूरी तरह से राख बन जाए तो इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए और प्रतिदिन इसमें से थोड़ी-थोड़ी राख लेकर एक लोटे जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर इसका छींटा मारें और अपने घर के कोने-कोने में भी आप इसका छिड़काव अगर करते हैं तो घर में मौजूद किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। इस उपाय को भी आप मंगलवार या शनिवार के दिन करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। क्या आप एक सफल व्यक्ति हैं और आपकी सफलता देखकर आपके पड़ोसी और रिश्तेदार आपसे जलन रखते हैं, आपके खिलाफ साजिश करते हैं या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इन बातों से परेशान होने की बजाय आप तुरंत लौंग का उपाय करें। आपको इन सभी चीजों से छुटकारा मिल जाएगा, यानी आपको अपने दुश्मनों से, आपका नुकसान करने वाले लोगों से छुटकारा मिल जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप 5 शनिवार किसी भी shani मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक जलाएं और उसमें सिर्फ एक लौंग डाल दें। इस उपाय को आप लगातार 5 शनिवार अगर कर लेते हैं तो यकीन मानिए shani देव की कृपा से जो भी व्यक्ति आपके पीछे पड़ा है, यानी आपका नुकसान करना चाहता है, वो व्यक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपसे दूर भाग जाएगा। आप अगर अपने बिजनेस में प्रॉफिट पाना चाहते हैं, अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं और घर में पर्याप्त धन का आगमन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाए, साथ में एक लाल कपड़े में 21 लौंग और 11 कपूर रखकर पोटली बनाकर ले जाएं और दीपक जलाने के बाद इस पोटली को गणेश जी के दाएं चरणों से छुआ कर पोटली वापस घर लेकर आए और अपनी दुकान में इसे पीतल के बर्तन में जला दें और इसका धुआं पूरे दुकान, ऑफिस या जहां भी आप इस उपाय को कर रहे हैं वहां चारों तरफ इसका धुआं दिखा दें। इसकी बची हुई राख को गंगाजल में मिलाकर लगातार 14 दिनों तक छिड़काव करें। यदि आपने ऐसा कर लिया तो गणेश भगवान के आशीर्वाद से आपकी सारी विघ्न बाधा दूर होगी और आपके व्यापार में ढेर सारा मुनाफा होगा और आपको नौकरी में भी उन्नति और प्रमोशन जरूर मिलेगा। आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा।
शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही आपके जीवन में चल रही तमाम परेशानियां, घर में मौजूद दुख, दरिद्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए आप एक और कारगर उपाय कर सकते हैं, जिसे करने से shani देव महाराज, बालाजी महाराज के साथ साथ महादेव की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। इस उपाय को 5 शनिवार लगातार करना होगा, लेकिन ध्यान रहे इस बीच आप तामसिक भोजन न करें, यानी शराब, मदिरा, धूम्रपान, मांस, मछली, इन सब चीजों से आपको दूर रहना होगा। सात्विक भोजन करके आप अपने शरीर को स्वस्थ और निरोग बना सकते हैं। इसलिए उपाय करने से पहले आप सात्विक आहार लें। अब शनिवार के दिन आप सुबह नहा धोकर 2 लौंग लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और इस 2 लौंग को भोलेनाथ की मूर्ति के उत्तर दिशा की तरफ खड़े होकर भोलेनाथ को अर्पित कर दें और वहां पर बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 या 1008 बार जाप करें, क्योंकि 1008 या 108 भगवान जी का प्रिय नंबर है। यदि आपने इतनी बार मंत्रों का जाप कर लिया और इस उपाय को कर लिया तो महादेव की कृपा से आपको अपने तमाम रोगों से भी मुक्ति मिलेगी और आपके जीवन में चल रहे तमाम परेशानियों और दिक्कतों से भी मुक्ति मिल जाएगी। आमतौर पर मां दुर्गा, भोलेनाथ, गणेश जी, हनुमान जी, इन सभी देवी देवताओं की पूजा में लौंग का उपयोग जरूर किया जाता है। लौंग के बिना उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि लौंग में काफी सारे चमत्कारी गुण होते हैं। इसलिए लौंग से किया गया उपाय आपको लाभ जरूर दिलाएगा। गुरु जी कहते हैं कि लौंग का ये उपाय बेहद अचूक उपाय है, लेकिन उपाय करने से पहले आपको इस बात पर विशेष ध्यान रखना होगा कि यदि आप गलत तरीके से उपाय करते हैं तो आपको उसका परिणाम भी गलत मिलेगा, क्योंकि लौंग का उपाय करने से आपको उसका फल तुरंत मिलता है। इसलिए सोच समझकर सही तरीके से जानकारी लेकर सही मुहूर्त में ही ये उपाय करें तो आपको बालाजी महाराज और shani देव महाराज की विशेष कृपा जरूर प्राप्त होगी। आपको अगर लगता है कि आपके घर में या आपके आसपास नेगेटिव एनर्जी ज्यादा बढ़ गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप इस उपाय को करें। साथ ही अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की विघ्न बाधा है या किसी ने आपके ऊपर कोई नजर दोष किया है तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी या पीतल का एक कटोरी या बर्तन ले लीजिए। ध्यान रहे लोहे का बर्तन नहीं लेना है। अब इसमें आप 11 लौंग, 5 कपूर, 2 हरी इलायची रखकर इसे जला दें। इसका धुआं पूरे घर के कोने-कोने में दिखा दें या आप अपने कार्यस्थल, व्यापार की जगह जहां से भी नेगेटिव एनर्जी दूर भगाना चाहते हैं उस जगह पर इस उपाय को करके इसका धुआं चारों तरफ दिखा दें। जब ये 11 लौंग, 5 कपूर और 2 हरी इलायची जलकर पूरी तरह से राख बन जाए तो इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए और प्रतिदिन इसमें से थोड़ी-थोड़ी राख लेकर एक लोटे जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर इसका छींटा मारें और अपने घर के कोने-कोने में भी आप इसका छिड़काव अगर करते हैं तो घर में मौजूद किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। इस उपाय को भी आप मंगलवार या शनिवार के दिन करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। क्या आप एक सफल व्यक्ति हैं और आपकी सफलता देखकर आपके पड़ोसी और रिश्तेदार आपसे जलन रखते हैं, आपके खिलाफ साजिश करते हैं या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इन बातों से परेशान होने की बजाय आप तुरंत लौंग का उपाय करें, आपको इन सभी चीजों से छुटकारा मिल जाएगा। यानी आपको अपने दुश्मनों से, आपका नुकसान करने वाले लोगों से छुटकारा मिल जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप पांच शनिवार किसी भी shani मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक जलाए और उसमें सिर्फ एक लौंग डाल दें। इस उपाय को आप लगातार पांच शनिवार अगर कर लेते हैं तो यकीन मानिए shani देव की कृपा से जो भी व्यक्ति आपके पीछे पड़ा है, यानी आपका नुकसान करना चाहता है, वो व्यक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपसे दूर भाग जाएगा। आप अगर अपने बिजनेस में प्रॉफिट पाना चाहते हैं, अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं और घर में पर्याप्त धन का आगमन करना चाहते हैं, तो इसके लिए आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाए, साथ में एक लाल कपड़े में 21 लौंग और 11 कपूर रखकर पोटली बनाकर ले जाएं और दीपक जलाने के बाद इस पोटली को गणेश जी के दाएं चरणों से छुआ कर पोटली वापस घर लेकर आए और अपनी दुकान में इसे पीतल के बर्तन में जला दें और इसका धुआं पूरे दुकान, ऑफिस या जहां भी आप इस उपाय को कर रहे हैं वहां चारों तरफ इसका धुआं दिखा दें। इसकी बची हुई राख को गंगाजल में मिलाकर लगातार चौदह दिनों तक छिड़काव करें। यदि आपने ऐसा कर लिया तो गणेश भगवान के आशीर्वाद से आपकी सारी विघ्न बाधा दूर होगी और आपके व्यापार में ढेर सारा मुनाफा होगा और आपको नौकरी में भी उन्नति और प्रमोशन जरूर मिलेगा। आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा। शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही आपके जीवन में चल रही तमाम परेशानियां, घर में मौजूद दुख, दरिद्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए आप एक और कारगर उपाय कर सकते हैं, जिसे करने से shani देव महाराज, बालाजी महाराज के साथ साथ महादेव की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। इस उपाय को पांच शनिवार लगातार करना होगा, लेकिन ध्यान रहे इस बीच आप तामसिक भोजन न करें, यानी शराब, मदिरा, धूम्रपान, मांस, मछली, इन सब चीजों से आपको दूर रहना होगा। सात्विक भोजन करके आप अपने शरीर को स्वस्थ और निरोग बना सकते हैं, इसलिए उपाय करने से पहले आप सात्विक आहार लें। अब शनिवार के दिन आप सुबह नहा धोकर दो लौंग लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और इस दो लौंग को भोलेनाथ की मूर्ति के उत्तर दिशा की तरफ खड़े होकर भोलेनाथ को अर्पित कर दें और वहां पर बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 या 1008 बार जाप करें, क्योंकि 1008 या 108 भगवान जी का प्रिय नंबर है।
यदि आपने इतनी बार मंत्रों का जाप कर लिया और इस उपाय को कर लिया तो महादेव की कृपा से आपको अपने तमाम रोगों से भी मुक्ति मिलेगी और आपके जीवन में चल रहे तमाम परेशानियों और दिक्कतों से भी मुक्ति मिल जाएगी। आमतौर पर मां दुर्गा, भोलेनाथ, गणेश जी, हनुमान जी, इन सभी देवी देवताओं की पूजा में लौंग का उपयोग जरूर किया जाता है। लौंग के बिना उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है, क्योंकि लौंग में काफी सारे चमत्कारी गुण होते हैं, इसलिए लौंग से किया गया उपाय आपको लाभ जरूर दिलाएगा। गुरु जी कहते हैं कि लौंग का ये उपाय बेहद अचूक उपाय है, लेकिन उपाय करने से पहले आपको इस बात पर विशेष ध्यान रखना होगा कि यदि आप गलत तरीके से उपाय करते हैं तो आपको उसका परिणाम भी गलत मिलेगा, क्योंकि लौंग का उपाय करने से आपको उसका फल तुरंत मिलता है। इसलिए सोच समझकर सही तरीके से जानकारी लेकर सही मुहूर्त में ही ये उपाय करें तो आपको बालाजी महाराज और शनि देव महाराज की विशेष कृपा जरूर प्राप्त होगी। आपको अगर लगता है कि आपके घर में या आपके आसपास नेगेटिव एनर्जी ज्यादा बढ़ गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए आप इस उपाय को करें। साथ ही अगर आपके ऊपर किसी भी तरह की विघ्न बाधा है या किसी ने आपके ऊपर कोई नजर दोष किया है तो उससे भी आपको मुक्ति मिल जाएगी। इस उपाय को करने के लिए आप सबसे पहले मिट्टी या पीतल का एक कटोरी या बर्तन ले लीजिए। ध्यान रहे लोहे का बर्तन नहीं लेना है। अब इसमें आप 11 लौंग, 5 कपूर, 2 हरी इलायची रखकर इसे जला दें। इसका धुआं पूरे घर के कोने कोने में दिखा दें या आप अपने कार्यस्थल, व्यापार की जगह जहां से भी नेगेटिव एनर्जी दूर भगाना चाहते हैं उस जगह पर इस उपाय को करके इसका धुआं चारों तरफ दिखा दें। जब ये 11 लौंग, 5 कपूर और 2 हरी इलायची जलकर पूरी तरह से राख बन जाए तो इस राख को किसी डिब्बे में रख लीजिए और प्रतिदिन इसमें से थोड़ी थोड़ी राख लेकर एक लोटे जल में मिलाकर घर के मुख्य द्वार पर इसका छींटा मारें और अपने घर के कोने कोने में भी आप इसका छिड़काव अगर करते हैं तो घर में मौजूद किसी भी तरह की नेगेटिव एनर्जी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। शनिदेव महाराज के आशीर्वाद से आपके घर में हमेशा बरकत बनी रहेगी। इस उपाय को भी आप मंगलवार या शनिवार के दिन करें तो आपको विशेष लाभ मिलेगा। क्या आप एक सफल व्यक्ति हैं और आपकी सफलता देखकर आपके पड़ोसी और रिश्तेदार आपसे जलन रखते हैं, आपके खिलाफ साजिश करते हैं या आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो इन बातों से परेशान होने की बजाय आप तुरंत लौंग का उपाय करें। आपको इन सभी चीजों से छुटकारा मिल जाएगा, यानी आपको अपने दुश्मनों से, आपका नुकसान करने वाले लोगों से छुटकारा मिल जाएगा। इस उपाय को करने के लिए आप 5 शनिवार किसी भी शनि मंदिर में जाकर सरसों के तेल का एक दीपक जलाएं और उसमें सिर्फ एक लौंग डाल दें। इस उपाय को आप लगातार 5 शनिवार अगर कर लेते हैं तो यकीन मानिए शनि देव की कृपा से जो भी व्यक्ति आपके पीछे पड़ा है, यानी आपका नुकसान करना चाहता है, वो व्यक्ति आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा, आपसे दूर भाग जाएगा। आप अगर अपने बिजनेस में प्रॉफिट पाना चाहते हैं।
अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं और घर में पर्याप्त धन का आगमन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर गाय के शुद्ध घी का दीपक जलाए, साथ में एक लाल कपड़े में 21 लौंग और 11 कपूर रखकर पोटली बनाकर ले जाएं और दीपक जलाने के बाद इस पोटली को गणेश जी के दाएं चरणों से छुआ कर पोटली वापस घर लेकर आए और अपनी दुकान में इसे पीतल के बर्तन में जला दें और इसका धुआं पूरे दुकान, ऑफिस या जहां भी आप इस उपाय को कर रहे हैं वहां चारों तरफ इसका धुआं दिखा दें। इसकी बची हुई राख को गंगाजल में मिलाकर लगातार चौदह दिनों तक छिड़काव करें। यदि आपने ऐसा कर लिया तो गणेश भगवान के आशीर्वाद से आपकी सारी विघ्न बाधा दूर होगी और आपके व्यापार में ढेर सारा मुनाफा होगा और आपको नौकरी में भी उन्नति और प्रमोशन जरूर मिलेगा। आपके घर में धन का आगमन होता रहेगा। शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही आपके जीवन में चल रही तमाम परेशानियां, घर में मौजूद दुख, दरिद्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए आप एक और कारगर उपाय कर सकते हैं, जिसे करने से shani देव महाराज, बालाजी महाराज के साथ साथ महादेव की भी आपको विशेष कृपा प्राप्त होगी। इस उपाय को पांच शनिवार लगातार करना होगा, लेकिन ध्यान रहे इस बीच आप तामसिक भोजन न करें, यानी शराब, मदिरा, धूम्रपान, मांस, मछली, इन सब चीजों से आपको दूर रहना होगा। सात्विक भोजन करके आप अपने शरीर को स्वस्थ और निरोग बना सकते हैं, इसलिए उपाय करने से पहले आप सात्विक आहार लें। अब शनिवार के दिन आप सुबह नहा धोकर दो लौंग लेकर किसी भी शिव मंदिर में जाएं और इस दो लौंग को भोलेनाथ की मूर्ति के उत्तर दिशा की तरफ खड़े होकर भोलेनाथ को अर्पित कर दें और वहां पर बैठकर ओम नमः शिवाय का 108 या 1008 बार जाप करें, क्योंकि 1008 या 108 भगवान जी का प्रिय नंबर है। यदि आपने इतनी बार मंत्रों का जाप कर लिया और इस उपाय को कर लिया तो महादेव की कृपा से आपको अपने तमाम रोगों से भी मुक्ति मिलेगी और आपके जीवन में चल रहे तमाम परेशानियों और दिक्कतों से भी मुक्ति मिल जाएगी। शनिवार की रात एक लौंग से किया गया उपाय आपकी हर परेशानियों का अंत करेगा। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको गुरु जी की कृपा प्राप्त होती रहे।